नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। Bihar में सरकारी अधिकारी बेलगाम हो चुकी है और सिर्फ सरकारी अधिकारी ही नहीं बल्कि पुलिसकर्मी भी खुलकर गलत काम कर रहे हैं और इतना ही नहीं, हर दिन लाखों की कमाई भी कर रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर अधिकारी और पुलिस अफसरों की ये मिली भगत कहां पर देखने को मिली है, तो आपको बताएं कि बालू के अवैध खनन के मामले में अब तक कई अधिकारियों पर कार्रवाई भी हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद अफसर अपने कारनामे से बाज नहीं आ रही और यही वजह है कि हर दिन धड़ल्ले से अवैध कमाई इनकी तरफ से की जा रही है। इतना ही नहीं, कई सारी सख्ती भी सरकार की तरफ से लगाई गई है, लेकिन इसके बावजूद अवैध लाखों की कमाई हर दिन इन अफसरों की तरफ से की जा रही है। ऐसे में ये बड़ा खुलासा इस वक्त Bihar के मोतिहारी से सामने आया है, जहां पर एक बार फिर सरकारी अधिकारी और पुलिस कर्मियों की ये जो मिली भगत है ये देखने को मिली है। आपको बताएं कि सुशासन की सरकार में अधिकारियों और माफियाओं की बल्ले बल्ले है। बालू से मलाई निकालने में अब तक 50 अफसरों पर कार्रवाई भी हुई है, फिर भी बालू का अवैध खनन नहीं रुक रहा। आखिर रुके भी तो कैसे? इस अवैध धंधे में माफिया से लेकर पुलिस की सिर्फ कमाई ही कमाई हो रही है। बता दें कि अधिकारियों के मिली भगत से रात कौन कहे दिन के उजाले में भी गंडक नदी में जेसीबी और ट्रैक्टर से उजला बालू का अवैध खनन हो रहा है। प्रतिदिन सैकड़ों ट्रैक्टर बालू का गंडक नदी से हो रहा है निकासी और साथ ही साथ मोतिहारी में संबंधित थाना से लेकर खनन विभाग के अधिकारी इस खेल से अनजान बने हुए हैं। मामला मोतिहारी जिला के संग्रामपुर थाना क्षेत्र का है। बता दें कि गंडक नदी के किनारे जारा से लेकर डुमरिया तक प्रतिदिन गंडक नदी से सैकड़ों टेलर बालू का खनन कर चिमनी में पहुंचाया जा रहा है। सूत्रों की माने तो माफियाओं ने प्रति टेलर राशि थाना से लेकर खनन विभाग के कर्मियों तक तय कर रखी है, लिहाजा माफिया बेखौफ होकर अवैध धंधा कर रहे हैं। बता दें कि मोतिहारी जिला के संग्रामपुर और डुमरिया घाट थाना इलाके में प्रतिदिन गंडक नदी से सैकड़ों टेलर बालू की अवैध निकासी हो रही है। सुबह चार बजे से ही ट्रैक्टर पर लोड कर बालू इंद्रगच्छी के रास्ते अरेराज सहित अन्य क्षेत्रों की चिमनी पर पहुंचाई जा रही है। इसके साथ ही प्रति टेलर बालू की बिक्री जरूरतमंद को सत्रह सौ रुपये प्रति लीटर और चिमनी पर पंद्रह सौ रुपये प्रति टेलर की दर से अब बिक्री कर माफिया मालामाल हो रहे हैं। वहीं सरकार को राजस्व का भारी नुकसान भी हो रहा है। सूत्रों की माने तो अवैध बालू खनन को लेकर थाना स्तर से लेकर खनन विभाग तक चढ़ावा चढ़ाया जाता है। जिले के चकिया।
मुफसिल, सुगौली, रामगढ़वा सहित कई थानों पर बालू के अवैध खनन का खेल जारी है। इसके साथ ही संग्रामपुर में यह खेल कई महीनों से चल रहा है। फोटो में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह से बालू की अवैध ढुलाई की जा रही है। तो कई ऐसे जो अधिकारी हैं और खुद पुलिस अफसर भी हैं, उनकी मिली भगत के साथ ही बालू माफियाओं की तरफ से इस खेल को Bihar में अंजाम दिया जा रहा है। बात अगर हम करें तो हर दिन लाखों की कमाई होती है और इसी अवैध कमाई का फायदा पुलिस अफसर और साथ ही साथ जो अधिकारी है वो भी उठा रहे हैं। और यही वजह है कि चुपचाप Bihar में इस खेल को खेला जा रहा है और जो अधिकारी है उन्होंने अपनी जुबान सिल ली है, क्योंकि उन्हें सीधे जो फायदा है वो लाखों का हो रहा है। और यही वजह है कि माफिया भी इस अवैध धंधे को धड़ल्ले से कर रहे हैं और साथ ही साथ Bihar में बालू खनन में जो गलत तरीके से ये अवैध कमाई है वो की जा रही है और इसे बंद करने को लेकर अफसर भी चुपचाप बैठे हुए हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।